Hello everyone, welcome to my channel. आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है आपके पर्सन की current feelings. इस वक्त आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, उनकी current feelings क्या हैं व्यूवर्स आपके लिए, यही देखेंगे। तो आप अपने पर्सन को विजुअलाइज करते हुए इस reading को देखें और प्रॉपर एनर्जी एक्सचेंज के लिए वीडियो को लाइक कर दें। तो व्यूवर्स, ये एक जनरल, कलेक्टिव और timeless reading है और सभी साइंस के लिए है। अब आपका जो भी zodiac साइन है, ये reading अगर आपसे मैच करती है तो ये reading आप ही के लिए है। तो चलिए reading स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट card आया है एट ऑफ पेंटिकल्स। हमारा नेक्स्ट card आया है द लवर्स, बहुत ही ब्यूटीफुल card है। नेक्स्ट card आया है seven of wands. Last card है द टेम्परेंस। ओके व्यूवर्स, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी आपके पर्सन अपने करियर पर फोकस कर रहे हैं और इस रिलेशनशिप पर भी फोकस बनाए हुए हैं। उनकी नज़र है आप पर और वो अपने वर्क के साथ साथ आप पर भी नज़र बनाए हुए हैं। यहाँ ऐसा लग रहा है द लवर्स के card को देखकर कि वो आपके लिए बहुत फीलिंग्स रखते हैं, उनके दिल में बहुत इमोशनल फीलिंग्स है आपके लिए, बहुत लव महसूस करते हैं आपके लिए। उनको ऐसा लगता है कि आप उनके ट्विन फ्लेम है, सोलमेट हैं। अगर आप उनकी लाइफ में रहेंगे तभी उनके साथ सब कुछ अच्छा होगा, आप उनका लकी चार्म है, ऐसा लग रहा है। तो व्यूवर्स, वो आपके बारे में बहुत अच्छा सोच रहे हैं, पॉजिटिव सोच रहे हैं और आपकी तरफ आगे बढ़ना चाहते हैं। देख रहे हैं ना सेवन ऑफ वैंड्स के card में एक पर्सन है आगे बढ़ रहा है, काफ़ी सारी रुकावटें उसको नज़र आ रही हैं, फिर भी वो उन रुकावटों को दूर करता हुआ, पार करता हुआ आपकी तरफ आना चाहता है और वो इतनी स्ट्रेंथ और हिम्मत पैदा कर रहे हैं ख़ुद के अंदर आपकी तरफ आने के लिए। टेम्परेंस के card को देखकर ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन पहले रास्ता भटक गए थे आपके पास आने का, अब उनको सही डायरेक्शन मिल रही है, सही रास्ता उनकी समझ में आ रहा है कि कहाँ उनको किस तरफ जाना है, क्या करना है जीवन में, उनको डायरेक्शन मिल रही है, एंजल्स उनको डायरेक्शन दिखा रहे हैं। अब वो आप दोनों के रिश्ते में बैलेंस करना चाहते हैं अपने करियर में और आपके रिलेशनशिप में दोनों को ही बैलेंस करने में कामयाब रहे हैं। अब वो आपकी तरफ एक्शंस लेना चाहते हैं, कदम बढ़ाना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं और आपको बताना चाहते हैं कि वो आपसे कितना प्यार करते हैं। और व्यूवर्स, वो आपके लिए टाइम निकाल रहे हैं। पहले आपको कंप्लेंट्स रहती थी कि आपके पर्सन सिर्फ काम और काम करते हैं, आप पर ध्यान नहीं देते, आपके लिए टाइम नहीं निकालते, आपको कहीं ले नहीं जाते घुमाने के लिए। तो व्यूवर्स, अब आपके पर्सन आपके लिए टाइम निकालना चाहते हैं, आपको आप अपना प्यार जाहिर करना चाहते हैं। आपके लिए बहुत सारी जो फीलिंग्स उन्होंने छुपा रखी थी, अब वो आपको बताना चाहते हैं कि वो कितना प्यार करते हैं। मुझे ऐसा लगता है आप लोग कहीं घूमने जा सकते हैं, जो लोग रिलेशनशिप में हैं, ये मैं उनकी बात कर रही हूँ व्यूवर्स। और जिन जो लोग नो कांटेक्ट में हैं, उनके पर्सन उनसे मिलने आ सकते हैं, उनको कमिटमेंट दे सकते हैं। हो सकता है कि बहुत जल्द आपको उनका कमिटमेंट कॉल रिसीव हो, मैसेजेस रिसीव हो।
वीवर्स, मैं यहाँ देख रही हूँ कि आपके पर्सन को एंजल्स गाइड कर रहे हैं और उनको समझ आ रहा है कि अब उनको करना क्या है, क्योंकि उन्होंने समझ लिया है, अपने गोल्स डिसाइड कर लिए हैं, अपना विजन क्लियर कर लिया है, अपने ऊपर वर्क किया है, अपनी जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग थी उनको क्लियर किया है, आपके बारे में काफ़ी कुछ नॉलेज ली है उन्होंने आपके फ्रेंड्स से, उन्होंने जाना है आपको कि आप गलत नहीं थे और उन्होंने ही कुछ मिस्टेक्स की थी इस रिलेशनशिप में। इसीलिए आप दोनों का रिलेशनशिप इस मकाम तक पहुंचा कि आप दोनों ने एक दूसरे से बात करना छोड़ दी, आप दोनों ने ही एक दूसरे को ब्लॉक कर दिया। तो अब उनको ये सारी ये चीज़ें समझ आ रही हैं, अब वो अपनी गलतियों को सुधारना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं। बट अभी यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है कि कुछ लोग लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं, इसी वजह से उन्हें उनके पार्टनर के कॉल मैसेजेस रिसीव होंगे। मुझे ऐसा लगता है नेक्स्ट 48 आवर्स में आपको आपके पार्टनर के कॉल मैसेजेस आएंगे। तो जिनके भी कॉल आते हैं, जिनके मैसेजेस आते हैं उनके पार्टनर के उनके पास, तो वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और ये reading आपसे कितनी रेजोनेट हुई है वीवर्स, ये भी मुझे ज़रूर बताएं। आप कमेंट करते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैं सारे ही कमेंट्स पढ़ती हूँ और लाइक और हार्ट भी देती हूँ वीवर्स। और जिनका रिप्लाई देना मुझे ज़रूरी लगता है मैं उनको रिप्लाई भी करती हूँ। अगर आपका भी कोई सवाल है, आप जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं वीवर्स। और अगर आपको ऐसा लगता है कि बहुत टाइम हो गया वेट करते करते, आपके पार्टनर आपको कॉल नहीं करते, मैसेजेस नहीं करते, आपके पास नहीं आते, आपसे बात नहीं करते, तो वीवर्स अपने कर्मास को क्लियर करने में टाइम लगता है, वो अपनी क्लींसिंग कर रहे हैं तो इसलिए टाइम तो लगेगा ही वीवर्स। तो आपको थोड़ा वेट करना होगा। और अगर आप वेट नहीं करना चाहते हैं तो आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ें, अपनी लाइफ एंजॉय करें।